आदाब नमस्कार आप सभी का स्वागत है QNS TV में और मैं हूँ आंचल मिस्की चलिए आज के पेशकर्ष की शुरुवात करते हैं आज की हमारी रिपोर्ट में हमारा फोकस रूरल डेवलप्मेंट डिपार्टमेंट में काम कर रहे CIC वोर्कर्ष की प्रेजिट सिचुवेशन के बारे में है आज के रिपोर्ट में हम इन ही से जुड़ा लंबे समय से एक पेंडिंग इशु को सब के सामने लाएगे सबसे पहले आपको बताते हैं कि इशु है क्या और किस तरह से ये सामने आया असल में 18 फर्वरी 2022 को प्रियंका चतुरवेदी जो राजस सभा की मेंबर ऑफ पार्लिमेंट है उन्होंने Honorable Home Minister श्री अमिच शाजी को एक official letter लिखी जिसमें उन्होंने इस letter के जरिये Rural Development Department में काम कर रहे CIC workers की situation को highlight करने की कोशिश की इस letter में ये करवे करने की कोशिश की गई कि जिन 172 CIC operators की नियुकती 2004 में merit के basis पे हुई थी वो 18 साल से अभी तक कुल 10,000 रुपे की salary पे गुजारा कर रहे है और अभी भी regularize नहीं किये गए और जिन CIC operators को उस समय नियुकत किया गया वो MCA, MTEC, MSC, IT, BE और BTEC जैसी degree holders है और ऐसी degrees होने के बाद भी इन operators को salary के नाम पे चिलर दिया जा रहा है इन 18 सालों में इन CIC operators को regularize करने के लिए कई सरकारी committees बनाए गई पर आज तक उसका कोई नतीजा देखने को नहीं मिला दोस्तों हम बार बार Rural Development Department में काम कर रहे CIC operators का जिक्र कर रहे है ये CIC operators में CIC का full form है Community Information Center ये CIC operators गाउं में रहने वाले लोगों को सरकारे schemes के बारे में जागरूप करते हैं e-governance से जुड़े online web portals manage करते हैं हर aspect की information फिर वो चाहे agriculture से जुड़ी हो, finance, education, employment से जुड़ी हो ये rural community में लोगों को इस बारे में जानकारी हासिल करने में मदद करते हैं you can say that CIC operators सरकार और आम लोगों के बीच एक bridge की तरह काम करते हैं इन्हें किसी सूरत में हलके में नहीं लिया जाना चाहिए था पर यहां दुख की बात तो यह है कि एक एहम कड़ी होने के बावजूद इनकी situation को ignore किया गया कई employees अब इसमें ऐसे होंगे जो overage हो चुके होंगे यानि किसी और job के लिए apply नहीं कर सकेंगे जिस कारण ये यहीं फसे रह गए और आप सभी जानते हैं कि आज सिर्फ 10,000 रुपे में अपने परिवार को चलाना नामुम्किन सी बात है सोचने वाली बात है कि ना जाने कैसे ये CIC operators अपना परिवार चला रहे होंगे सिती में सुधार के आशवासन के साथ हर बार इनके मसले को सरकारी सब committees के हवाले कर थंडे बस्ते में डाला जाता रहा है ये issue आज पहली बार highlight नहीं हो रहा इस मसले को पहले भी बहुत बार सब के सामने लाया गया पर जैसा कि हमने पहले भी कहा इस और कुछ नहीं किया गया अगर किया गया होता तो आज हम ये मसला फिर address नहीं कर रहे होते अभी 132 CIC operators इससे बत्तर हाल में पहुंचे उससे पहले ही UT Government और Honorable LG से हमारी ये request है कि प्लीज इस मसले को हलके में ना लिया जाए जो लोग अपनी जिंदगी के 18 साल इस काम को दे चुके हैं वो complete justice deserve करते हैं सालरी के नाम पर 10,000 रुपे का मिलना और इस बात का सामने आना कि इतने सालों में ना तो इनकी salary बढ़ाई गई और ना ही इन्हें regularize किया गया ये शर्म की बात है इसलिए यहां हमारी यही अपील रहेगी कि इस तरह की नाइनसाफी से NCIC operators को राहत दी जाए और जायस इनसाफ दिलाया जाए तो इसी बात के साथ दोस्तों हमारी आज की इस report में सिर्फ इतना ही हम फिर हाजर होंगे आप सभी के साथ लिए किसी और report के साथ तब तक के लिए बागी खबरों के लिए आप सभी बने रहे है QNS TV के साथ और मुझे दीजे अजासत नमस्कार